आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा है कि नये भारत के सपनों को साकार करने के लिए प्रत्येक नागरिक को सभी सरकारी योजनाओं की जानकारी मिले। आज नईदिल्ली में वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के नये परिसर का उद्घाटन करते हुए श्री मोदी ने कहा कि ईज ऑफ लिविंग और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के बीच का सेतु ईज ऑफ एक्सेस है। उन्होंने कहा कि सरकारी योजनाओं का लाभ सभी तक आसानी से पहुंचे और यही सबके विकास का एकमात्र रास्ता है। प्रधानमंत्री ने कहा कि हर करदाता का सम्मान करने के लिए सरकार विकास और ढांचागत परियोजनाओं को समय पर पूरा करने को सुनिश्चित कर रही है। उन्होंने कहा कि पीएम गतिशक्ति तकनीक के क्षेत्र में नेतृत्व वाली एक पहल है जो अब हमें ढांचागत परियोजनाओं की वास्तविक समय की निगरानी में मदद कर रही है। एनडीए की ओर से राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू आज अपने गृह राज्य ओडिशा से नईदिल्ली पहुंच रही हैं। राष्ट्रीय राजधानी के लिए उड़ान भरने से पहले भुवनेश्वर हवाई अड्डे पर उनका गर्मजोशी से स्वागत किया गया। उनके राष्ट्रपति पद के चुनाव के लिए कल नामांकन पत्र दाखिल करने की उम्मीद है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI इस महीने की छब्बीस तारीख को आमजन से मन की बात करेंगे। ये इस कार्यक्रम का नब्बेवां संस्करण होगा। श्री मोदी ने आमजन से नमो ऐप और माई जीओवी पर लोगों से अपने सुझाव मांगे हैं। लोग अपने सुझाव यहां भेज सकते हैं। राष्ट्रवादी राजनेता डॉ श्यामा प्रसाद मुखर्जी की आज पुण्यतिथि है। उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और गृहमंत्री ने श्री मुखर्जी को उनकी पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि अर्पित की। एक ट्वीट में उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने कहा है कि डॉ मुखर्जी ने राष्ट्र की एकता और अखंडता को मजबूत करने के लिए अपना पूरा जीवन समर्पित कर दिया। उन्होंने कहा कि उनका जीवन और विचार आज भी लोगों को प्रेरित करते हैं। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा है कि एकीकृत भारत की दिशा में किए गए उनके प्रयासों के लिए देश उनका ऋणी है। एक ट्वीट में श्री मोदी ने कहा कि उन्होंने मजबूत और समृद्ध राष्ट्र का सपना देखा था। श्री मोदी ने कहा कि सरकार उनके सपनों को पूरा करने के लिए प्रतिबद्ध है। राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों को अब तक एक सौ तिरानवे करोड़ तिरपन लाख से अधिक कोविड रोधी टीके निशुल्क और राज्यों की सीधी खरीद श्रेणी में उपलब्ध कराए जा चुके हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि बारह करोड़ उनतालीस लाख से अधिक टीके अब भी राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों के पास बचे हैं। केंद्र राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के तहत राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों को निशुल्क टीके उपलब्ध करा रहा है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने प्रदेश में ऐसी व्यवस्था स्थापित करने को कहा है जिसमें मूल निवासी और जाति प्रमाण पत्र तथा भूमि संबंधी अभिलेखों के लिए लोगों को शासकीय कार्यालयों के चक्कर न लगाना पड़े। मुख्यमंत्री ने पात्र विद्यार्थियों को जाति और मूल निवासी प्रमाण पत्र विद्यालय में ही दिए जाने को भी सुनिश्चित करने को कहा है। श्री चौहान ने सिंगल सिटीजन डेटाबेस पर निवास कार्यालय में समीक्षा बैठक को संबोधित कर रहे थे।
राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने कहा है कि जीवन की सार्थकता लोक कल्याण के भाव से जीने में है। मानव को दूसरों के दुख दर्द समझने और सहयोग करने की विशेष क्षमता मिली है। साथ ही संवाद करने की अद्भुत शक्ति और मदद का हाथ बढ़ाने की क्षमता भी दी गई है। उन्होंने कहा कि समाज के शिक्षित वर्ग का यह दायित्व है कि वो समाज के पिछड़े और वंचित वर्गों का सहयोग कर उन्हें समाज की मुख्य धारा में शामिल कराएं। राज्यपाल और कुलाध्यक्ष श्री पटेल एलएनसीटी विश्वविद्यालय के द्वितीय दीक्षांत समारोह को संबोधित कर रहे थे। अब कुछ समाचार संक्षेप में। बैतूल में त्रिस्तरीय पंचायत निर्वाचन में प्रथम चरण का मतदान 25 जून को सुबह सात बजे से अपराह्न तीन बजे तक होगा। प्रथम चरण में जिन गांव पंचायत क्षेत्रों में मतदान होना है वहां पर तेईस जून को अपराह्न तीन बजे से सार्वजनिक सभा करना प्रतिबंधित हो जाएगा। आगर मालवा में सीएम हेल्पलाइन के अंतर्गत ऊर्जा विभाग से संबंधित प्राप्त शिकायतों के निराकरण में जिला प्रदेश में विगत तीन माह से अव्वल स्थान पर है। पन्ना में नगरीय निकाय चुनाव के अंतर्गत नगर पालिक परिषद पन्ना के 26 वार्ड पार्षद पद के लिए 114 अभ्यर्थी चुनाव लड़ेंगे। वार्ड क्रमांक एक और उन्नीस में पार्षद पद का निर्विरोध निर्वाचन संपन्न हुआ है। रीवा में नगरीय निकाय चुनाव में नगर परिषद त्योंथर के पंद्रह वार्डो में निर्वाचन कराया जा रहा है। नामांकन पत्र वापसी की समय सीमा समाप्त होने के बाद पंद्रह वार्डो में चौरासी उम्मीदवार चुनावी मैदान में हैं। विदिशा कलेक्टर और जिला दंडाधिकारी उमाशंकर भार्गव ने विदिशा जिले में त्रिस्तरीय पंचायतों के आम निर्वाचन की जारी मतदान तिथियों के अड़तालीस घंटे पहले ड्राई डे घोषित करने का आदेश जारी कर दिया है। इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।